तो bihar board के द्वारा यह पेपर जारी किया गया था दोस्तों, ठीक है दोस्तों, जिसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए दोस्तों इस, इस वीडियो को देखते हैं तो आपको काफ़ी लाभ होगा, इसी पैटर्न पर एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों सेक स्क्वायर साठ डिग्री माइनस टेन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस वन का मान क्या होगा। पुट करेंगे दोस्तों सेक स्क्वायर साठ डिग्री ना, तो कहने का मतलब सेक साठ का मान होता है दो दोस्तों, तो दो का स्क्वायर होगा, ठीक है, माइनस उसके बाद टेन साठ का मान होता है रूट थ्री, तो यहाँ पर दोस्तों लिखेंगे रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, दो का स्क्वायर क्या होगा चार, ये हो जाएगा थ्री प्लस वन। अब देखिए चार एक पाँच, पाँच में तीन घटा दो बचेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो इन प्रश्नों को फटाफट देखिए, देर ना किए हुए दोस्तों, ठीक है। चलिए कॉट नब्बे डिग्री माइनस ए है दोस्तों, तो इसका होता है क्या टेन ए, ठीक है, क्या हो जाएगा tan A, option number D. दोस्तों टू टेन तीस डिग्री बटे में वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री, इसको तो आप लोग बनाए होंगे दोस्तों, इसको ऐसे करना है आपको दो गुणे एक बटा रूट थ्री करना है, उसके बाद एक प्लस एक बटा में रूट थ्री का स्क्वायर कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो आपका रिजल्ट कितना आएगा, जी हाँ आपका रिजल्ट आएगा रूट थ्री बटा में टू। रूट थ्री बटा टू किसके बराबर होता है दोस्तों, साइन साठ डिग्री के बराबर होता है, ठीक है, साइन साठ डिग्री ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक छः मीटर ऊंचे खंभे की छाया पृथ्वी पर दो रूट तीन मीटर लंबी है तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा दोस्तों। इस प्रकार क्वेश्चन दोस्तों जरूर रहेगा, ठीक है। मान लीजिए कि ये दोस्तों लंबा है खंभा, ठीक है, और उसके बाद जो है इसकी छाया है, ठीक है। आइए देखते हैं दोस्तों, ए मान लीजिए कि ए इसको मानेंगे दोस्तों, बी मानेंगे, सी मानेंगे। उसके बाद देखिए ऊंचाई का मान छः मीटर दिया हुआ है और छः मीटर ऊंचाई है तो इसका जो छाया है आधार हो जाएगा दो रूट तीन मीटर, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, सूर्य का उन्नयन कोण निकालना है, थीटा का मान निकालना है दोस्तों, तो यहाँ पर उन्नयन कोण निकाल लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों लंब और आधार है तो लगेगा क्या टेन, क्या लगेगा दोस्तों टेन लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको है, टेन लगाएंगे, टेन बराबर क्या होता है लंब बटा आधार छः बटा में हो जाएगा दो रूट थ्री, ठीक है। अब काटिए, दो एक कम दो तो यहाँ छः, ठीक है, ये कटेगा आपका रूट थ्री बार में, ठीक है। ध्यान रखिएगा टेन रूट थ्री का मान क्या होता है साठ डिग्री, जी हाँ साठ डिग्री, इस प्रकार थीटा का मान आपका आएगा साठ डिग्री। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा डी आंसर। पचपन है, किसी मीनार की ऊंचाई पंद्रह मीटर है, जब सूर्य का उन्नयन कोण साठ डिग्री हो तो मीनार की छाया की लंबाई जमीन पर क्या होगी, यानी आपको आधार निकालना है, ठीक है, कुछ नहीं करना है दोस्तों। देखिए मान लीजिए कि यही आपका मीनार है और यही आपका आधार है, ठीक है। चलिए मीनार की ऊंचाई दिया है पंद्रह मीटर, ठीक है, और यहाँ एक्स देंगे दोस्तों क्योंकि आधार पूछा है, और यहाँ पर बोला है साठ डिग्री का उन्नयन कोण होता है, तो भैया लंब है ये आधार है, तो क्या लगेगा दोस्तों टेन लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे टेन, लंब, लंब का मान पंद्रह, आधार का मान एक्स, और देखिए टेन होगा दोस्तों। उसके बाद देखिए टेन थीटा ना है, थीटा का मान क्या है साठ डिग्री, कितना है साठ डिग्री, पंद्रह बटा में एक्स करेंगे दोस्तों, टेन साठ का मान होता है रूट थ्री, क्या होता है रूट थ्री, पंद्रह बटा में एक्स करेंगे दोस्तों, ठीक है। अब थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका रिजल्ट बनेगा क्या, जी हाँ रूट थ्री एक्स, ठीक है, रूट थ्री एक्स बराबर हो जाएगा पंद्रह। उसके बाद एक्स बगल करेंगे दोस्तों, यहाँ बनाते हैं एक्स बगल करेंगे तो क्या बनेगा, जी हाँ जी हाँ बिल्कुल, एक्स बगल करेंगे तो पंद्रह पहले हो जाएगा, इंटू इंटू में रूट थ्री है तो नीचे हो जाएगा, ठीक है। अब आप हरों का परिमेयीकरण करेंगे दोस्तों, रूट थ्री से ऊपर गुणा, रूट थ्री से नीचे गुणा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, पंद्रह रूट थ्री होगा आगे, ठीक है। और उसके बाद देखिए अंडर रूट थ्री में अंडर रूट थ्री का गुणा कीजिएगा, अंडर रूट नाइन, नाइन का मूल होगा तीन, ठीक है, तीन पाँच पंद्रह, यानी आपका पाँच रूट थ्री आ गया दोस्तों। तो पाँच रूट थ्री किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन निर्देशांकों, जी दोस्तों यहाँ पर छप्पन नंबर क्वेश्चन, निर्देशांक अक्षों के प्रतिच्छेदन बिंदु को क्या कहा जाता है। देखिए मान लीजिए कि ए आपका हो गया निर्देशांक, यानी कार्तीय तल बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं, कार्तीय तल। यहाँ पर आपका एक्स होता है, यहाँ पर एक्स डैश, यहाँ पर वाई, यहाँ पर वाई डैश, ठीक है। यहाँ पर शून्य और शून्य होता है दोस्तों। बोला है सवाल में निर्देशांक अक्षों के प्रतिच्छेदन बिंदु क्या कहते हैं। मान लीजिए यहाँ से गई, यहाँ से गई, तो बोलते हैं मूल बिंदु। क्या बोलते हैं, मूल बिंदु बोलते हैं। तो मूल बिंदु किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नंबर क्वेश्चन, बिंदु माइनस छः माइनस आठ किस पाद में स्थित है। दोस्तों आप इस प्रकार बोर्ड एग्जाम बना लेंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं कार्तीय तल, ठीक है। यहाँ एक्स, यहाँ एक्स डैश दोस्तों, यहाँ वाई, यहाँ वाई डैश, ठीक है। प्रथम पद में प्लस प्लस होता है, द्वितीय पद में दोस्तों यहाँ पर देखिए माइनस होता है, यहाँ पर प्लस होता है और यहाँ भी प्लस होता है दोस्तों, ये माइनस होता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर द्वितीय पद में क्या होता है, जी हाँ माइनस और प्लस होता है। तृतीय पद में क्या होता है, माइनस माइनस होता है दोस्तों। तृतीय पद में क्या होता है, माइनस माइनस। तो यहाँ पर दिया है माइनस छः माइनस आठ, तो तृतीय पद में होगा दोस्तों, जी हाँ तृतीय पद में होगा option number C correct answer. Next दोस्तों अंठावन नंबर क्वेश्चन, मूल बिंदु से बिंदु P into sine theta cos theta की दूरी निकाले। दोस्तों मूल बिंदु से कर निकालने के लिए तो आप सूत्र होता है क्या, under root x square plus y square. इस पर आप बैठाइएगा मान ना, यहाँ पर रखिएगा मान लीजिए दोस्तों, यहाँ पर हो जाए देखिए, यहाँ पर देखिए एक्स का मान साइन थीटा है तो साइन स्क्वायर थीटा होगा दोस्तों, प्लस वाई का मान कॉस थीटा है ना, तो कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों कुछ नहीं करना आपको है, sine square theta plus cos square theta का मान एक होता है, एक का स्क्वायर करेंगे दोस्तों एक, और एक का मूल्य क्या होगा एक, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा। इंपॉर्टेंट है, बिंदु आर एक कोमा एक और एस माइनस एक कोमा पाँच के बीच की दूरी क्या है। दोस्तों दूरी सूत्र लगाइए, आराम से निकालिए। देखिए दूरी सूत्र होता है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है ना। कुछ नहीं करना दोस्तों। देखिए यहाँ पर एक्स वन का मान क्या है, जी हाँ बिल्कुल एक्स वन एक्स टू, यानी एक्स वन का मान हो जाएगा एक, वाई वन का मान हो जाएगा एक। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर देखिए आगे एक्स टू का मान क्या होगा माइनस वन, और वाई टू का मान क्या होगा दोस्तों, एक्स टू का मान क्या है माइनस वन, ठीक है माइनस, उसके बाद एक्स वन का मान क्या है वन, ठीक है स्क्वायर करेंगे प्लस वाई टू का मान पाँच दोस्तों, वाई वन का मान क्या होगा, जी हाँ वाई वन का मान होगा वन, ठीक है। अब देखिए एक देखिए माइनस एक माइनस एक का स्क्वायर करें दोस्तों तो माइनस दो होगा, दो का स्क्वायर क्या होगा चार, और पाँच में से घटा चार, चार का स्क्वायर करें सोलह, ठीक है, तो सोलह चार बीस, बीस का वर्गमूल क्या होता है दोस्तों दो रूट पाँच, क्योंकि बाहर में दो का वर्ग करेंगे यानी चार पाँचे बीस, ऑप्शन नंबर सी। में से किस बिंदु से होकर नहीं गुजरेगी दोस्तों, यहाँ पर नहीं बोला है, देखिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, नहीं बोला है, गुजरेगी बोलेगा दोस्तों तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लेकिन नहीं गुजरेगी तो ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों, क्योंकि नहीं गुजरेगा। दोस्तों देखिए यहाँ पर एक्स का मान आठ होगा, ये कभी होगा ही नहीं, और y का मान एक, जबकि y का मान आठ दिया हुआ है। अगर यहाँ बोलता होगा यानी गुजरेगा कहता तो ऑप्शन नंबर ए होता, यहाँ बोला नहीं गुजरेगा तो ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों, ठीक है। ये इकसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सा बिंदु प्रथम चतुर्थांश में है। प्रथम चतुर्थांश में देखिए यहाँ पर आपको कार्तीय तल बना लेना है, इसको बोलते हैं प्लस प्लस यानी प्रथम पाद, इसको बोलते हैं द्वितीय पाद माइनस और प्लस, इसको बोलते हैं तृतीय पाद। क्या बोलते हैं दोस्तों तृतीय पाद, इसमें होता है माइनस और माइनस, और चतुर्थ पद में क्या होता है जी हाँ प्लस और माइनस। ध्यान दीजिएगा ये बोला है कि इनमें से कौन सा बिंदु प्रथम चतुर्थांश में है, तो भाई देखिए प्रथम चतुर्थांश में प्लस प्लस होता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए होगा। देखिए दस प्लस में है, चार भी प्लस में है। लंबवत दूरी क्या होगी, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा है दोस्तों। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ऐसे आप मान लीजिए बना लेंगे दोस्तों एक दूसरे के लंबवत, ठीक है, और यहाँ पर बोला है वाई यानी कह रहा है वाई अक्ष से लंबवत दूरी, वाई अक्ष से लंबवत दूरी बोला है दोस्तों। इसमें कुछ सस्पिशन नहीं लग रहा है दोस्तों आपको, आपको आसानी से बना लेना चाहिए। वाई अक्ष से लंबवत दूरी यानी कहने का मतलब है एक्स का मान पाँच है, एक्स का मान पाँच, ठीक है, और वाई का मान भी छः, क्या होगा छः प्लस में, तो देखिए ध्यान दीजिए ऑप्शन नंबर ए होगा। साठ एम माइनस टू कोमा दस एन माइनस आठ कोमा चौदह को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु का होता है दोस्तों X one plus X two बटे two, Y one plus Y two बटे टू। बस इस पर बैठाइए दोस्तों और आंसर लाइए फटाफट। क्या आएगा माइनस पाँच कोमा बारह आएगा दोस्तों, यही होगा दोस्तों आंसर माइनस पाँच कोमा बारह, ऑप्शन नंबर सी। चौंसठ, यदि किसी वृत्त के व्यास के छोरों के निर्देशांक छः कोमा माइनस आठ माइनस आठ कोमा आठ है तो वृत्त के केंद्र के निर्देशांक क्या होंगे। कुछ नहीं करना दोस्तों, आप एक वृत्त बनाएंगे, रफ करेंगे दोस्तों, उसके बाद कह रहा है केंद्र निर्देशांक, ठीक है, यहाँ यहाँ पर देखिए छः कोमा माइनस आठ दिया दोस्तों, इसे आप ए मान लेंगे, ठीक है। उसके बाद बी को मानेंगे दोस्तों क्या माइनस छः कोमा आठ, ठीक है। अब यहाँ पर सी मान लीजिए दोस्तों, कुछ भी मान सकते हैं, ओ मान सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक्स वन आप पढ़े ना ये सूत्र, X one plus X two बटे टू, ठीक है, Y one plus Y two बटे टू, इस पर मान पुट करेंगे दोस्तों तो खड़ाक से आंसर आएगा। देखिए अब बैठा रहा हूँ, छः माइनस छः करेंगे बटे टू, ठीक है, माइनस आठ प्लस आठ करेंगे बट्टे टू भैया, छः में से छः गया जीरो बट्टे टू, यहाँ भी देखिए भैया आठ में से आठ गया जीरो बट्टे टू, तो जीरो बट्टा टू जीरो बट्टा टू क्या होगा, जीरो कॉमा जीरो, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। पैंसठ है, बिंदु ए तीन कॉमा चार और बिंदु बी पी कॉमा वन मूल बिंदु से समदूरी दूरी, तो पी का मान क्या होगा। दोस्तों मूल बिंदु से जानते हैं ना आप सूत्र, x square plus y square, ठीक है, यही तो फॉर्मूला होगा दोस्तों, x square plus y square मूल बिंदु से। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, ऐसे कर लेना है, ठीक है, रफ जितने आपको रफ करना है उतना कीजिए दोस्तों। यहाँ पर आप जीरो कॉमा जीरो मानेंगे, ठीक है, यहाँ पर आप ए का मान क्या दिया है तीन कॉमा चार, ठीक है ना, बी का मान दिया है आपका पी कॉमा वन, ठीक है, कुछ नहीं करना है, वही फॉर्मूला बैठाएंगे, एक बार यहाँ से एक बार यहाँ से, दूरी ये वाला मूल बिंदु वाला, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे तीन का स्क्वायर, देख रहे हैं, प्लस चार का स्क्वायर दोस्तों बराबर इस साइड देखिए इसका भी हल हल कीजिए दोस्तों, तो क्या होगा पी का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, देख पा रहे हैं आप लोग, इसका पी का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, और एक बार होगा किसका, जी हाँ तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, क्योंकि जीरो का तो मान होगा नहीं। अब देखिए दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए तीन का वर्ग क्या होगा नौ, और चार का वर्ग होगा क्या सोलह होगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए पी का वर्ग, पी का स्क्वायर होगा प्लस वन, सोलह और नौ क्या होगा पच्चीस बराबर पी का स्क्वायर प्लस वन। यहाँ से मान बैठाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपका आएगा पी स्क्वायर, ठीक है, पी स्क्वायर बराबर हो जाएगा पच्चीस में से घटा चौबीस बचेगा, तो पी बराबर हो जाएगा आपका अंडर रूट चौबीस, क्या होगा अंडर रूट चौबीस। दोस्तों अंडर रूट चौबीस का वर्गमूल क्या होगा जानते हैं ना आप लोग, जी हाँ अंडर रूट चौबीस का वर्गमूल हो जाएगा दो रूट छः, दो रूट छः दोस्तों, दो दूनी के चार और चार छः के दो रूट छः किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों। यहाँ थोड़ा सा ढक गया है, यहाँ पर दिया हुआ है प्लस माइनस दो रूट छः, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नंबर क्वेश्चन दोस्तों, बिंदु ए जीरो कोमा आठ, बी छः कोमा बारह, सी कोमा माइनस सोलह कोमा माइनस चार से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। दोस्तों यहाँ से सब कुछ दे रखा है आपको, यही फार्मूला है एक बट्टा दो, ठीक है, एक्स वन, ठीक है, y two minus y one, okay, plus x two, उसके बाद y three minus y one plus x three, ठीक है, इस पर मान रख करके जी दोस्तों वाई टू एक्स थ्री हो गया। अब उसके बाद देखिए प्लस होगा दोस्तों, ठीक है, और y one minus y two, इस पर रखेंगे दोस्तों आपका आंसर फटाफट आ जाएगा दोस्तों। जी हाँ, आप मान बैठाते जाएंगे तो लास्ट में बचेगा एक बाई दो माइनस आठ, घटाएंगे दोस्तों माइनस चार बचेगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल कभी भी माइनस में नहीं होता है, इसलिए प्लस फोर होगा, plus four option number D, option number D.
बिंदु ए चार कॉमा माइनस तीन तथा बिंदु बी नौ कॉमा सात को मिलाने वाले रेखाखंड तीन अनुपात दो के अनुपात में अंतः विभाजित करने वाले बिंदु वाई के निर्देशांक क्या होंगे। कुछ नहीं करना है दोस्तों आपको। देखिए यहाँ पर एम वन का मान तीन दिया है, एम टू का मान दो दिया है। भाई साहब कुछ नहीं करना है बाबू, आपको क्या लगाना है, आपको लगाना है सिर्फ वाई का मान निकालना है ना, तो M one Y two plus M two Y one, ठीक है, और बटे में हो जाएगा M one plus M two, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ वाई का मान निकालना है दोस्तों आपको। इसमें मान पुट करेंगे तो आंसर आपका क्या आएगा पता है, बी ऑप्शन आएगा, बी ऑप्शन। दूसरा नंबर क्वेश्चन, त्रिभुज एबीसी में यदि कोण ए प्लस कोण सी बराबर 120 डिग्री तो करा कि कोण बी का मान क्या होगा। कुछ नहीं करना दोस्तों, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। मान लीजिए दोस्तों ये पूरा मिलाकर दोस्तों 120 डिग्री होता है, कितना होता है 120 डिग्री होता है। कोण ए, कोण ए और कोण सी का मान 120 होगा दोस्त, कोण सी जोड़ेंगे तो 120 होगा, तो आखिरकार यहाँ कितना डिग्री बचेगा दोस्तों, जी हाँ आपका बचेगा यहाँ 60 डिग्री। अब 60 डिग्री नहीं बचेगा तो क्या बचेगा दोस्तों, क्योंकि 120 और 60 जोड़ेंगे कितना होगा 180 डिग्री। आप जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री। तो भैया कोण ए और कोण सी का मान जब 120 हो गया तो यहाँ पर क्या बचेगा कोण सी के स्थान पर, जी हाँ यहाँ पर ए और सी का मान 120 हो गया तो यहाँ पर बी का मान क्या होगा, जी हाँ बी का मान होगा 60 डिग्री। यहाँ पर बी का मान 60 डिग्री होगा तभी तो 120 में जोड़ेंगे तो 180 आएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर होगा बी आंसर। तथा त्रिभुज डी एफ में ए बी बटा डी, बी सी बटा एफ डी तो समरूप होंगे। किसके समरूप होगा दोस्तों, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ऐसे बना लीजिए आप, आराम से बनाइए दोस्तों और फटाफट इस वीडियो को देखिए, बिना देर किए देखेंगे तो काफ़ी लाभ होगा। यदि देर कर दिए दोस्तों तो आपको हानि ही हानि होने वाली है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि एकदम सीधे एग्जाम में उठा उठा पूछेगा। देखिए ये मान लीजिए समरूप होता है आपस में, ठीक है, ये भी आपस में समरूप होता है दोस्तों। तो बोला है कि ये कौन सा समरूप होगा दोस्तों, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से साफ साफ दिया हुआ है कोण बी बराबर डी, यानी कहने का मतलब है आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों इस चित्र को, तो कोण बी के बराबर उल्टा दिया हुआ है कोण डी, यानी कोण बी के बराबर कोण डी हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा। एरिया त्रिभुज पी क्यू आर बटे में त्रिभुज ए बी सी का मान निकाले। कुछ नहीं करना दोस्तों, यहाँ पर सब कुछ मान दिया हुआ है, त्रिभुज पी क्यू आर दिया हुआ है और त्रिभुज ए बी सी दिया हुआ है, बी सी बटा में क्यू आर है ना, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको, क्यू आर का मान पाँच हो जाएगा, बी सी का मान वन, इसका क्षेत्रफल करेंगे ना, पाँच का स्क्वायर क्या होगा पच्चीस और एक का होगा एक, यानी पच्चीस बटा एक का आ रहा है दोस्तों, तो पच्चीस हो जाएगा right answer option number A. Tan नब्बे डिग्री माइनस से क्या होगा दोस्तों, जो आपको पता होना चाहिए कॉट ए होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। बहत्तर दी गई आकृति में डी समांतर बी सी है, डी के समांतर बी सी है दोस्तों, तो ए डी का मान पाँच, देखिए बैठाइए, डी बी का मान छः, डी बी का मान क्या है छः, ए का मान आठ, ठीक है, इसी बोला एक्स निकाल दीजिए, तो पाँच बट्टा छः बराबर आठ बट्टा एक्स। हल करेंगे दोस्तों यहाँ से तो सीधे देखिए पाँच में गुणा एक्स का पाँच एक्स और आठ छक्के अड़तालीस, ठीक है। तो यहाँ से देखिए जब एक्स बगल करेंगे तो अड़तालीस ऊपर होगा, पाँच नीचे होगा, ठीक है। पाँच नौ पैंतालीस point six nine point six option number C. तिहत्तर, दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है, किसने कहा था? किसने कहा दोस्तों? आप लोग पढ़े होंगे थेल्स के बारे में, ए बी सी और यहाँ पर देखिए डी और यहाँ पर ई। तो आपको पढ़ा होंगे दोस्तों, जी आप पढ़े होंगे ए डी बटा में डी बी और बराबर ए ई बटा में ई सी। किसने कहा था? थेल्स ने कहा था। तिहत्तर का आंसर होगा जी हाँ। दोस्तों यहाँ पर वृत्त बनाइए और रब कीजिए। देखिए मान लीजिए बाहरी बिंदु से हम स्पर्श रेखाएं खींच रहे हैं तो देखिए कब काटा है, एक बार और दो बार। जी हाँ दोस्तों, एक बार और दो बार, दो होगा आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगर पूछेगा दोस्तों कि स्पर्श रेखाएं वृत्त का, ये दोस्तों स्पर्श रेखाएं वृत्त पर कितने बार स्पर्श करती हैं, तो सिर्फ एक बार करती हैं। लेकिन ये बोला है कि बाहरी बिंदु से कितने बार खींची गई हैं दोस्तों, तो देख रहे हैं आप लोग एक, एक तरफ ए है, तरफ ए है, यानी लगभग दो बार दोस्तों। यहाँ पर आंसर होगा दो, ऑप्शन नंबर बी। दिया हुआ है चालीस डिग्री एपीओ का मान, जी हाँ एपीओ का मान दिया है और उसके हिसाब से ये भी चालीस डिग्री होगा दोस्तों। यहाँ पर सौ डिग्री मानेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए इसका मान निकालना आपको है क्या, कोण ओ ए पी बीच वाला ए होता है तो इसका मान निकालना होता है और पूरा होता है एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है, माइनस एक सौ डिग्री हुआ दोस्तों, प्लस दिया हुआ है आपका चालीस डिग्री एपीओ का मान एक सौ अस्सी करेंगे माइनस एक सौ चालीस। आप एक सौ अस्सी में से एक सौ चालीस हटाएंगे दोस्तों कितना बचेगा, बचेगा आपका चालीस डिग्री, ऑप्शन नंबर जी हाँ यहाँ पर चालीस डिग्री आ गया दोस्तों। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए आंसर। दोस्तों कह रहा है कि कोण क्यू ओ आर वृत्त का व्यास है, वृत्त का व्यास होगा दोस्तों। बोला कि पी क्यू के बराबर पी आर है, पी क्यू के बराबर क्या है, पी आर है, तो आप देख पा रहे हैं बराबर है दोस्तों दोनों, ठीक है। अब देखिए क्या पूछा है, कह रहा है कि कोण पी क्यू आर है कितने है दोस्तों, पी क्यू आर कितने डिग्री पाएगा दोस्तों। मान लेते हैं दोस्तों कि ये आपका समकोणिक होगा तो नब्बे डिग्री बनेगा, ठीक है ना, नब्बे डिग्री बनेगा दोस्तों। तो नब्बे डिग्री जब एक होगा तो ये हो जाएगा पैंतालीस का, ये भी हो जाएगा पैंतालीस का, ठीक है। मान लीजिए कि एक समकोण त्रिभुज बनाते हैं तो मान लीजिए इसका मान नब्बे है, देख पा रहे हैं आप लोग, इसका मान पी है दोस्तों। तो आप बताइए नब्बे कैसे आएगा, यहाँ पैंतालीस होगा, यहाँ पैंतालीस होगा तभी ना आएगा दोस्तों। तो यहाँ पर पैंतालीस होगा दोस्तों, क्या होगा जी हाँ कोण क्यू का मान यहाँ पर क्या होगा, पैंतालीस होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो सतहत्तर नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, करें यदि ओ केंद्र वाले वृत्त में ए बी और ए सी दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार हैं कि कोण बी ओ सी बराबर एक सौ दस डिग्री, तो सी ए ओ का मान निकालें। सी ए ओ का मान देखिए यहाँ पर वृत्त बनाएंगे और स्पर्श रेखा दिखा देंगे दोस्तों, यहाँ पर ऐसे मानेंगे, ठीक है। और यहाँ पर कोण देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर इसका मान क्या दिया हुआ है, जी हाँ यहाँ पर एक सौ अस्सी होता है दोस्तों, तो यहाँ पर एक सौ दस दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से ए मान लीजिए दोस्तों, यहाँ पर बी मानते हैं, यहाँ पर सी मानेंगे, यहाँ पर ओ मानेंगे, ठीक है। कुछ नहीं करना है। देखिए यहाँ पर 180 होता है पूरा दोस्तों, 180 होता है, तो 180 में से हम क्या करेंगे, 110 को घटा देंगे। 180 में से 110 को घटा देंगे दोस्तों, कितना बचेगा, 70 डिग्री। क्या बचेगा, 70 डिग्री। तो जब 70 डिग्री दोस्तों बचेगा, अलग अलग करते हैं, हाफ में एक बाई दो और एक बाई दो में बांटते हैं, पूरा आपका 70 है, पूरा आपका कोण 70 है, याद रखिएगा। तो आप 70 का आधा क्या करेंगे, पैंतीस पैंतीस डिग्री। जी हाँ, पैंतीस पैंतीस डिग्री। ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी आंसर। मान लीजिए दोस्तों कि यहाँ पर पी क्यू आर दिया है, यहाँ पर आपका 120 होता है दोस्तों। ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है और पेपर में आ भी चुका है दोस्तों, ठीक है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। ये आपका 60 डिग्री हो जाएगा, आधा अर्धक होता है, ठीक है। तो जब ये 60 डिग्री होगा दोस्तों तो और सब मान कितना होगा दोस्तों, इसको ऐसे बना लेते हैं चित्र को, ठीक है। यहाँ पर जब 60 डिग्री होगा दोस्तों तो आप जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 होता है। जब ये 60 होगा, ये कितना होगा, 30 30 होता है दोस्तों, 30 30 होता है, ठीक है। नंबर क्वेश्चन करा है दोस्तों, परिसर ज्ञात करो। परिसर में क्या होता है, जी हाँ दोस्तों, आप समझिएगा, परिसर पूछेगा आपसे, बड़ा संख्या माना छोटा संख्या, तो बड़ा कौन है, चौरासी, बड़ा कौन है, चौरासी, और छोटा कौन है, पंद्रह। माइनस कर दिए दोस्तों, चौरासी में से पंद्रह घट जाएगा तो क्या बचेगा आपका, बचेगा सिक्सटी नाइन, क्योंकि चौदह में से पाँच गया नौ और बचेगा सात, सात में से गया छः, उनहत्तर किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर इक्यासी करा है, एक दो तीन डॉट डॉट एन का समांतर माध्य। दोस्तों आप जब समांतर माध्य पढ़े होंगे, एन प्लस वन बटा टू, ऑप्शन नंबर सी। बहुलक बराबर होता है तीन गुणे, ठीक है, माध्यक या माध्यिका बोलिए, माइनस टू गुणे माध्य, ठीक है, ये सूत्र होता है दोस्तों। यानी इस, इसमें मान पुट करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा पता है आपको, आंसर आपका आएगा, जी हाँ, आपका आंसर आएगा सी ऑप्शन, सी ऑप्शन दो आएगा। दोस्तों यहाँ पर चौरासी सात नौ तेरह पंद्रह, यहाँ पर चौरासी नंबर क्वेश्चन करा है, यदि सात नौ तेरह पंद्रह एक्स का मान दस हो तो एक्स का मान क्या होगा। कुछ नहीं करना है, संख्या माध्य का मान दस दिया है, बराबर हो जाएगा दोस्तों क्या, सात प्लस नौ प्लस तेरह प्लस हो जाएगा पंद्रह प्लस हो जाएगा एक्स। संख्याएं पाँच है तो पाँच नीचे हो जाएगा, दस पच्चीस पचास कर दीजिए दोस्तों। और आपको जोड़ने के बाद एक्स का मान निकालिएगा तो आपका आएगा छः आंसर, ऑप्शन नंबर ए। चलिए पचासी है, किसी घटना के प्रायिकता का अधिकतम मान क्या हो दोस्तों, किसी भी घटना का प्रायिकता का मान जो है एक होता है। घटनाएं एक बार सिक्का को उछालेंगे तो एक ही बार कितना चीत आएगा कितना पट आएगा, जी मतलब कुछ लगभग बराबर आएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी करें। पासा फेंका गया तो दो का गुणज आने की प्रायिकता क्या होगा। मान लीजिए दोस्तों एक आपने पासा फेंक दिया, एक दो तीन, ठीक है, चार पाँच छः। अब पूछा है इसमें कि न्याय संगत पासा फेंका गया तो दो का गुणज क्या होगा। दो का गुणज दोस्तों, दो का गुणज कह रहा है ना, तो दो का गुणज का मतलब एक दो है, चार है, छः है, दो से भाग लग जाएगा, यानी आपका एन ई, यानी कहने का मतलब है एन ई का मान दिया हुआ है थ्री, क्योंकि दो तीन, दो हो गया, चार हो गया, छः हो गया।
दो का गुणज पूछा है ना, दो का हो जाए, दो दो का गुणज पूछा है तो दो का गुणज क्या होगा, दो होगा, चार होगा, छः होगा, क्योंकि दो से दो कटेगा, चार कटेगा, छः कटेगा, तीन बार, ठीक है। और एन एस का मान आप देख पा रहे हैं छः दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, छः दिया हुआ है। एन ई बटा में एन एस तीन बटा में छः भाग देंगे दोस्तों, तीन कम तीन नौ छः, एक बाई दो, ऑप्शन नंबर ए। एट, अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक ताश की गड्डी में से एक पत्ता यादृच्छा निकाल, बिना देखे दोस्तों तो इसके लाल रंग का प्रायिकता होने के प्रायिकता क्या होगा, ठीक है। मान लीजिए दोस्तों कि बिना देखे बोलते हैं यादृच्छा, क्या बोलते हैं, यादृच्छा। अगर छब्बीस को लाल होता है दोस्तों, याद रखिएगा छब्बीस गुना के बावन होता है, छब्बीस लाल होते हैं, और यह हो जाएगा आपका एन ई का मान, एन एस का मान बावन, कुल पत्ता बावन होता है दोस्तों, छब्बीस से कम छब्बीस, छब्बीस गुना के बावन, यानी एक बाई दो, ऑप्शन नंबर ए। नवासी, दो न्याय संगत सिक्के उछाले जाते हैं तो कम से कम एक शीर्ष आने की प्रायिकता क्या होगा। शीर्ष का मतलब दोस्तों हेड आने की प्रायिकता कर रहा है। मान लीजिए सिक्का उछालते हैं दो सिक्कों को तो एच एच आएगा, हेड हेड, ठीक है, अब उसके बाद टेल टेल आ सकता है, हेड टेल आ सकता है दोस्तों, और टेल और हेड आ सकता है, ठीक है। हेड आने की प्रायिकता तो एक दो तीन, तीन बार प्रायिकता है दोस्तों, तो पूरा संख्या कितना है, एक दो तीन चार, एन तीन बाई चार, ऑप्शन नंबर डी। तीन सिक्कों की उछाल में संभव परिणामों की संख्या क्या होगा दोस्तों, बहुत ही सिंपल है, तीन सिक्का उछालिए, हेड हेड हेड, ठीक है, टेल टेल टेल, ठीक है, हेड टेल टेल, ठीक है, टेल टेल हेड, कुछ नहीं करना है आपको। देखिए क्या बोला है, जी हाँ, तीन सिक्कों की उछाल में संभव परिणामों की संख्या क्या होगा, संभव परिणाम, जी हाँ, संभव परिणाम कितना होगा, आठ बार होगा दोस्तों, आठ बार। थोड़ा सा और सजा लीजिएगा आगे, आठ बार, ऑप्शन नंबर डी। तो बोला दोस्तों यहाँ पर वृत्त बनाएंगे और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए बिंदु होता है, यहाँ आर होता है, यहाँ आर होता है, ठीक है। अंतर्वर्ग बोला है, अंतर्वर्ग क्या होता है, देखिए पूरा यहाँ से डी निकालेंगे तो सोलह होगा, आठ प्लस आठ, ठीक है। उसके बाद अंतर्वर्ग बोला टू ए बराबर सोलह हो जाएगा, तो करें सोलह का स्क्वायर होगा दो सौ छप्पन, ठीक है, इसका हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर दो, अब काटिएगा तो एक सौ अट्ठाईस कटेगा दोस्तों, क्योंकि एक सौ अट्ठाईस गुना के दो सौ छप्पन होता है, तो एक सौ अट्ठाईस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी। दो वृत्तों के परिधियों का अनुपात चार अनुपात पाँच है, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, कुछ नहीं करना दोस्तों, चार का स्क्वायर कर दीजिए, अनुपात पाँच का स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। चार का स्क्वायर क्या होगा सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, सोलह अनुपात पच्चीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी। तिरानवे, यदि एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल नौ रूट थ्री सेमी स्क्वायर तो इसकी भुजा क्या होगी दोस्तों, समबाहु का क्षेत्रफल क्या होता है, रूट थ्री बटे में फोर गुणे भुजा स्क्वायर, दिया हुआ है नौ रूट थ्री, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से ए स्क्वायर बटे में चार है ना, फिर एक मल्टीप्लाई कीजिएगा, ए स्क्वायर बराबर नौ चौके छत्तीस, तो ए बराबर हो जाएगा अंडर रूट छत्तीस, छत्तीस का क्या होगा छः, छः छः छः, ऑप्शन नंबर ए। चौरानवे नंबर क्वेश्चन दोस्तों, यदि आर वन तथा आर टू त्रिज्या वाले दो वृत्तों के परिधियों का योग आर त्रिज्या वाले वृत्त के परिधि के बराबर तो, तो क्या होगा इसका मान, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग पढ़े होंगे वृत्त की परिधि टू पाई आर योग बोला है दोस्तों तो यहाँ पर हो जाएगा टू पाई are to, एक बार टू पाई आर वन, एक बार टू पाई are to, ठीक है। यहाँ पर आप कॉमन लेंगे दोस्तों तो आपका बचेगा R one plus R two, ठीक है, और बराबर हो जाएगा बड़का आर, ठीक है। तो किस ऑप्शन में देख लीजिए आप सब, ऑप्शन नंबर बी में है। क्या होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन दोस्तों। कह रहा है शंकु की ऊंचाई और त्रिज्या तीन गुनी हो जाए, यानी थ्री एच बराबर थ्री आर, ठीक है। तो ऊंचाई बोला है दोस्तों तो एक बाई थ्री ये एक बाई थ्री पाई हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर हो जाएगा थ्री आर स्क्वायर गुणे थ्री एच। इसका मान जी दोस्तों इसको हल करेंगे तो आपका आएगा क्या पता है, इसका सत्ताईस गुना आ गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। अठानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है आर त्रिज्या वाले अर्ध गोले के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर सूत्र ही उठा के पूछ दिया गया, ऑप्शन नंबर बी। न का आयतन क्या होगा दोस्तों, आपको सूत्र पता होना चाहिए तभी आप एग्जाम में गर्दा गर्दा मचाने वाले हैं। ऑप्शन नंबर ए आप देख, गोला का व्यास दिया है बयालीस, भैया व्यास दिया है जब बयालीस तो आर निकाल लीजिए इक्कीस हो जाएगा। अब गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, यहाँ मान पुट करेंगे तो चार गुणे बाईस बट्टा सात, ठीक है, गुणे क्या होगा इक्कीस गुणे इक्कीस, यहाँ से हल करेंगे दोस्तों तो बचेगा आपका अट्ठासी, ठीक है, गुणे हो जाएगा आपका तिरसठ। जब जब आप गुणा करेंगे तो आप बचेगा पचपन और चौवालीस, पचपन और चौवालीस C M square option number C. यहाँ पर सौ नंबर एक बेलन की ऊंचाई चौदह सी एम है और बेलन के वक्र सतह का क्षेत्रफल दे दिया है दोस्तों सी एम स्क्वायर, इसका आयतन क्या होगा। कुछ नहीं करना दोस्तों, दो करेंगे गुणे बाईस बटा सात करेंगे, ठीक है, गुणे आर गुणे चौदह करेंगे बराबर दो सौ चौंसठ। यहाँ से आप मान निकालेंगे दोस्तों, आंसर कट कुट करके दोस्तों आपका आ जाएगा क्या ऑप्शन नंबर डी तीन सौ छियानवे। एग्जाम में गर्दा गर्म मचाने वाले दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो पसंद है तो लाइक करते रहिए दोस्तों, ताकि आप मोटिवेट हो अगला वीडियो बनाने के लिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।